studyiq ias, अब तैयारी हुई affordable।
Just imagine a scenario कि आप फ्रांस घूमने जाते हैं, आईफिल टावर पे खड़े हैं और इंडियन रुपी में पेमेंट करना चाहते हैं। अब ये पॉसिबल है। भारतीय रुपये का आप इस्तेमाल कर सकते हैं UPI, unified payment interface technology के माध्यम से। 2016 में आई ये टेक्नोलॉजी आज इंटरनेशनलाइज हो रही है, अंतर्राष्ट्रीयकरण हो रहा है, दुनिया में अलग-अलग देशों में फैल रही है। और अब रीसेंट एडिशन इस लिस्ट में फ्रांस है, जहां पर प्रधानमंत्री बैस्टील डे, जो कि आज 14 जुलाई को, जैसे इंडिया में रिपब्लिक डे होता है, इंडिपेंडेंस डे होता है, फ्रांस के अंदर बैस्टील डे मनाया जाता है, बहुत महत्वपूर्ण दिन है। उसमें स्पेशल गेस्ट ऑफ ऑनर के तौर पे शरीक हुए, राफेल विमानों के ऊपर एक डील करने गए और कई सारी चीजों पर डिस्कशन और डेलिबरेशन करने गए, जिसका एक आउटकम ये निकला कि अब UPI Indian tourist, Indian students जो कि फ्रांस में हैं वो यूज कर सकते हैं और रुपए में पेमेंट कर सकते हैं। So France will be adopting the Indian UPI payment interface now, जो कि NPCI, National Payment Corporation of India के द्वारा टेक्नोलॉजी 2016 में डेवलप, 7 साल पहले लगभग डेवलप की गई थी। इंडिया सिर्फ फ्रांस के साथ ही नहीं, अब यूएसए के साथ, यूरोप के और भी कई सारे देशों के साथ और वेस्ट एशिया, जिसमें आपके कई सारे Middle Eastern countries, West Asian countries के साथ अभी डिस्कशन में है कि UPI सर्विसेज इन देशों में भी इंडिया स्प्रेड करे। अब इसका फायदा होगा उन टूरिस्ट को, उन स्टूडेंट्स को जो कि फिलहाल UPI टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल नहीं कर पा रहे हैं, फ्रांस में इंडियन रुपीस में पेमेंट नहीं कर पा रहे हैं, उन्हें फ्रांस में जाकर यूरो में पेमेंट करनी पड़ती है, अपने मनी ट्रांसफर के लिए लोकल करेंसी यूज करनी पड़ती है। They now will be able to use the Indian rupee also. तो it is going to be soon available in France, जहां पर दोनों देशों ने एग्री किया है कि UPI टेक्नोलॉजी को वो राउंड the clock 24 घंटे, 24 घंटे सातों दिन हर दिन अवेलेबल कराएंगे आपके मोबाइल फोन के माध्यम से, ताकि पेमेंट्स बहुत आसानी से डिजिटली हो सके। UPI वही टेक्नोलॉजी है जिसमें 9.33 बिलियन ट्रांजैक्शंस आपको देखने मिल रही हैं। मई के महीने में 9.4 थी, जून के महीने में 9.33 बिलियन ट्रांजैक्शंस, इतनी ज्यादा ट्रांजैक्शंस दिन की होती हैं एनपीसीआई के इस प्लेटफॉर्म का इस्तेमाल करके। तो प्लेटफॉर्म धीरे-धीरे बढ़ता जा रहा है। एक मजबूरी होती थी इंडियन टूरिस्ट की कि अगर वो इंडिया के बाहर जाते थे तो उन्हें चाइना का यूनियन पे, अगर आप मालदीव जा रहे हैं, अगर आप कई जो इंडिया के आस पड़ोस के देश है वहां पे जा रहे हैं, एयरपोर्ट पे भी अगर आपको पेमेंट करनी है तो इंडियन रुपी में नहीं हो सकती थी।
आपको या तो चाइना के यूनियन पे का सहारा लेना पड़ेगा या और भी कई सारे आपके एप्लीकेशंस आते हैं, एग्रीगेट्स आते हैं, उनका सहारा लेना पड़ेगा। बट अब हमारी देसी टेक्नोलॉजी, इंडिया में बनाई गई टेक्नोलॉजी ट्रूली इंटरनेशनलाइज हो रही है। एक लिस्ट दिखाता हूं, आप मेरे पीछे एक लिस्ट देख सकते हैं जिसमें कई सारे कंट्रीज का नाम है जहां पर अब UPI टेक्नोलॉजी यूज हो सकती है। Bhutan, Nepal, Qatar, Saudi Arabia, Malaysia, Singapore, Thailand, these are the countries where cross border payments can be done. और सात साल में ये रेवोल्यूशनरी नंबर हमने टच किया है कि सिर्फ इंडिया में ही नहीं, दुनिया भर में हम क्रॉस बॉर्डर ट्रांजैक्शन कर रहे हैं। और इसी लिस्ट में फ्रांस भी अब शामिल हो रहा है। इनफैक्ट जापान ने भी थोड़े दिन पहले मंशा जताई थी कि वो UPI सिस्टम को अडॉप्ट करना चाहते हैं अपने देश में, और Indian students, Indian tourist, Indian travellers के लिए ये काफी कन्वीनियंट भी हो जाएगा। और बस इतना ही नहीं, इंडिया ने सिंगापुर के पे नाउ के साथ अपना UPI टेक्नोलॉजी को इंटीग्रेट किया है। Singapore U PayNow and India's UPI are now integrated, ताकि सिंगापुर में रहने वाले भारतीयों को काफी मदद मिल सके। तो ऐसी कई लिस्ट में बहुत सारे नाम हैं जहां पर UPI अडॉप्ट किया जा रहा है। UPI is truly going global. चाहे आप नेपाल का एग्जांपल देखें, नेपाल में people to people, person to person payment की जा सकती है। भूटान के अंदर क्यूआर कोड बेस्ड पेमेंट की जा सकती है। मलेशिया के अंदर, मलेशिया में अगर कोई इंडियन वहां गया है, काम कर रहा है, पैसा कमा रहा है, इंडिया में अपनी फैमिली को पैसा वापस भेजना है, उसके लिए भी UPI यूज किया जा सकता है। ऐसे ही ओमान के अंदर, यूएई के अंदर और अब फ्रांस के अंदर भी ऐसा किया जाने वाला है। So UPI is now going global. बस इतना ही नहीं, अब चाहे UPI हो या कोई भी डिजिटल प्लेटफॉर्म, दोनों देश आपस में ये जो इंटरकनेक्शन, जो अच्छा रिलेशनशिप क्रिएट कर रहे हैं, जहां पे मोदी जी को गेस्ट ऑफ ऑनर के तौर पे प्रधानमंत्री को बुलाया देश के लिए, बड़ी सम्मान वाली बात है, रिस्पेक्ट वाली बात है। या फ्रांस जैसे हमारे साथ डिफेंस एक्सपोर्ट्स के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। फ्रांस से हम राफेल विमान, राफेल खरीदे हैं और अब उसका मरीन वर्जन खरीदने जा रहे हैं, उसका नेवी वर्जन खरीदने जा रहे हैं, ताकि हमारी नेवी की डिफेंस कैपेबिलिटी और बेटर हो सके और सुधर सके। So both countries are working together in the right and positive direction, जो बहुत अच्छी बात है। इंडिया एंड फ्रांस ने UPI अब इस्तेमाल करने का सोचा है। देखो 2022 में ऐसा ही कुछ हुआ था। NPCI, National Payment Corporation of India ने UPI सर्विसेज ऑफर करी थी फ्रांस को, जहां पे फ्रांस का खुद एक ऑनलाइन पेमेंट सिस्टम है जिसका नाम है लाइरा। फ्रांस के लाइरा के साथ इंटीग्रेट होकर इंडिया का एनपीसीआई, UPI का जो पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन है जिसके तहत UPI और रुपए और अलग-अलग सर्विसेज आती हैं, एनपीसीआई ने एक अग्रीमेंट साइन किया कि जाइए सर्विसेज प्रोवाइड करिए आम जनता को लाइरा टेक्नोलॉजी के साथ इंटीग्रेट होकर। टेक्नोलॉजी इंटीग्रेशन की अगर हम बात कर ही रहे हैं तो सिंगापुर के साथ, सिंगापुर के पे नाउ के साथ भी तो हम अग्रीमेंट पिछले ही साल करे हैं, जहां पर हमने real time cross border transactions Indian rupees में UPI के माध्यम से अलाउ करी थी। NPCI is also in talks with other countries as I discussed. तो देखो दुनिया भर के अंदर ट्रांजैक्शन बढ़ती जा रही हैं। 73% ऑफ नॉन कैश ट्रांजैक्शंस छोटे छोटे अमाउंट की इंडिया के अंदर आजकल UPI के माध्यम से हो रही है, UPI इंटरफेस के इस्तेमाल से हो रही है। प्राइस वाटर कूपर हाउस की एक रिपोर्ट आई है जो कि कहता है कि डेली ट्रांजैक्शन रोज की एक बिलियन ट्रांजैक्शंस रोज की हो जाएंगी 2026-27 तक। मतलब बेसिकली 90% सारी नॉन कैश ट्रांजैक्शन कुछ दिनों बाद UPI के माध्यम से होगी। तो UPI इतने बड़े लेवल पे स्पर्ट पाने वाला है, ग्रोथ पाने वाला है, इसीलिए UPI is truly going global. अगर आप upsc की तैयारी कर रहे हैं तो मेरा टेलीग्राम ग्रुप है वसु कटारा studyiq. टेलीग्राम पे ये लिंक सर्च कर लेना, आपको मेरा ग्रुप मिल जाएगा अचीव upsc के नाम से। Vasu dot Katara at the rate study I Q dot com is my email और इंस्टाग्राम पे मैं वसु डॉट कटारा के नाम से अवेलेबल हूँ। upsc की तैयारी कर रहे हो, लाइव क्लासेस, रिकॉर्डेड लेक्चर्स आपको मिलेंगे हमारे प्रीलिम्स मेंस इंटरव्यू बैच के अंदर। और सिर्फ वीडियो से ही प्रिपरेशन नहीं होती है, बुक्स भी चाहिए आपको। कोचिंग का मतलब ये नहीं है कि आप सिर्फ एक चीज प्राप्त कर लो और हो गया। एक कॉम्प्रिहेंसिव इकोसिस्टम की जरूरत है जो studyiq अपने रेवोल्यूशनरी P2I बैच के माध्यम से प्रोवाइड कर रहा है। Prelims, mains and interview. P2I का मतलब ये है शुद्ध हिंदी में, प्योर इंग्लिश में और बाइलिंगुअल इंग्लिश में, हिंदी प्लस इंग्लिश, इनमें ही बैचेस अवेलेबल हैं इन तीन लैंग्वेजेस के अंदर। Vasu live admission discount code use करके 29,999 का आप अवेल कर सकते हैं ऑफर। 22 जुलाई से हमारी शाम 6 बजे क्लासेस शुरू हो रही है। मैं खुद इकोनॉमिक्स पढ़ाऊंगा आपको इस बैच में। सारे सब्जेक्ट्स आपके कवर किए जाएंगे इस बैच के अंदर। शुरुआत इसकी हो रही है इंडियन पॉलिटी से, फिर मॉडर्न हिस्ट्री और बाकी सब्जेक्ट्स भी कवर किए जाएंगे। प्री एंड मेंस दोनों पर्पस के लिए मेंस आंसर राइटिंग प्रैक्टिस भी कराई जाएगी और जो लोग प्रीलिम्स क्लियर करेंगे उन्हें मेंस रेसिडेंशियल प्रोग्राम भी मिलेगा। It's the best, right? So take benefit, apply Vasu live admission discount code. 2024 का और 2025 का दोनों का बैच अवेलेबल है, इसका फायदा लीजिए, तुरंत एडमिशन लीजिए और अपनी 2024 को क्लियर करने के सपने को पूरा कीजिए, so that you don't waste any time. Thank you for watching this session. आपका बहुत बहुत शुक्रिया इस सेशन को देखने के लिए। आप सबसे मुलाकात करते हैं हमारे P2I बैचेस में। और हाँ, एडमिशन लेते ही विद इन 1 वीक आपके घर पे सारी बुक्स भी आ जाएंगी, जो इंपॉर्टेंट बुक्स हैं वो भी धीरे धीरे करके भेजी जाएंगी। So take advantage of that. Good luck.
studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।